वेल्कम बेक फ्रेंड्स, पार्ट पोर में आपका बहुत-बहुत स्वागत है, मैं हूँ गिरिश कुमर बाटी और आप देख रहे हो ओनलाइन यूट्यूब चैनल डिलाइट एक दिन इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे, टैंजेंट्स ओप सर्कल आप पहले तो यह बता दूँ कि टैंजेंट का मतलब क्या होता है, टैंजेंट यह एक रेज होते हैं, आप रे तो जानते ही हो, रे मतलब ऐसी कोई जोमेटरी का फिगर जिसमें एक पॉइंट पॉइंट होत होता है, मतलब वो आगे जाता ही रहता है, ठीक है, आपको रे के बाले में पता ही होगा, ऐसा हम मानके जलते हैं, तो टैंजेंट कुछ नहीं है, यह रे होते हैं, जो खास तरीके से सर्कल के उपर जितने भी पॉइंट से उनकी डारेक्शन को दिखाते हैं, यह है सिम्पल meaning tangent का, ठीक है, what is tangent, tangent are the rays which shows the directions of a point which are present on the circumference of circle, यह है इसका सोड़े definition, circle की perimeter के उपर जितने भी points हैं, वो हर एक point की अपनी खुद की direction होती है, और उस point की direction दिखाने के लिए हम जिसको use करते हैं, वो है tangent, ठीक है, तो बहुत ही important topic है, यह सारे वीडियो, इसके बाद के सारे वीडियो आप देख लेना, मैंने यह पर पार्ट 6 लिखा हुआ है, बट यह पार्ट 3 है वीडियो का, क्योंकि मैंने पार्ट 4 और पार्ट 5 ट्राइंगल था, वो skip कर दिया है, तो आप confused मत होना कि सार पार्ट 3 ब अब एक बार ध्यान से देख लिजिए, तो चलिए सुरू करते हैं, पहले question को समझेंगे, question से rough diagram ready करेंगे, और उसके बाद फिर हम instrument का use करते हुए उसको actual shape देंगे, ठीक है, चलिए question पढ़ लेता हुँ मैं, draw a circle of radius 6 cm, फिलाल मेरे पास जो notebook है, उसके अंदर अगर मैंने 6 cm का circle draw कर दिया, तो बाकी का construction करने के लिए मेरे पास space नहीं रहेगी, तो book का question है, notebook की हिसाब से, मैं इसको थोड़ा सा change कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे ले रहा हूँ, 3 cm, ताकि मेरे notebook में यह draw हो सके, from a point 10 cm away from the center, यहाँ पे 10 cm काफी बड़ा value है, तो मैं इसको change करके 7 cm ले रह हूँ, ताकि मेरे notebook में आ सके, from center, construct a pair of tangent to circle and measure their length, तो मैं आपको बता देता हूँ कि क्या करना है, सबसे पहले आपको एक circle draw करना है, ठीक है, मैं थोड़ा सा आपको zoom कर लेता हूँ, zoom करके दिखा देता हूँ, क्योंकि बच्चे zoom करने के बाद ज्यादा सकते हैं, ठीक है, य लगी नहीं रहा है कि circle बना हुआ है, ठीक है, फिर भी आपको मानना पड़ेगा कि यह circle है, ठीक है, अब इसका यह center ले लिया मैंने, और इसका जो radius है वो 3 cm है, ठीक है, अब आपको इस circle के center से 7 cm दूर एक point लेना है, point ले लिया, ठीक है, question में आपको बोला जा रहा है, तो आपको point लेना पड़ेगा, और ले लिया मैंने point A, अब यह 3 है, और यहां से यहां तका distance 7 है, तो आपका mess इतना भी पूर नहीं होगा, आप बोली दोके कि यह sir, 4 cm होगा, 3 plus 4 is equal to 7 होगया, तो आपको क्या करना है, circle के circumference से यहां पे 4 cm लेकर एक point ट्रॉ कर लेना है, मैं आ इतना करने के बाद, हम इसको और इसको यहां पे ऐसे, ऐसे bisect करेंगे, मुझे यहां पे एक center point मिलेगा, वहां से एक circle बनाएंगे, और circle से यहां पे एक point मिलेंगे, और उस point से हम इसको ऐसे connect करेंगे, ठीक है, ऐसे कुछ diagram बनेगी, कैसे बनानी है, मैं आपको दिखाता इस वीडियो के अंदर, तो बने रही है, हमारे साथ, हम आपको पूरा सारा कुछ explain करेंगे, मैं वर्क्स प्लेस को थोड़ा सा, जूम कर लेता हूँ, ताकि आपको अच्छे से समझने आए, अब सबसे पहले तो हम 3 cm का एक circle, ड्रॉ करेंगे, 3 cm का circle, ड्रॉ करना है, मैं न चलिए, यह ले लिया मैंने 3 cm का measurement, fine, okay, अब यहाँ पर मैंने हो सके तो आप पेज के right side में draw कीजिए, ताकि आपके पास space रहे draw करने के लिए, अब आपको दिख रहा है, नहीं दिख रहा है, मुझे मालूम नहीं है, बट मैंने यहाँ पर एक 3 cm का circle, ड्रॉ कर लिया है, ठ पिलाल आपको draw करना ही है, चलिए, मैंने यहाँ पर circle एक draw कर लिया है, 10 का point काफी thin है, तो आपको दिखाई नहीं देगा, यहाँ पर यह मेरा center O, और यहाँ से यह radius है, 3 cm, right, okay, अब क्या करना है, मुझे इस center point से यहाँ पर बाहर एक point लेना है, जिसकी length center से 7 cm होनी चाहिए, तो चलिए, यहाँ पर मैंने 0, center पर 0 shift कर दिया है, और देखे, आप 7 cm आपको कहाँ मिलता है, यह रहा, 7 cm, चलिए, यह आपको 7 cm में मिल गया, आप क्या कीजिए, इसको rate से दिखा दा हूं तक आपको दिखाई दे, यहाँ पर कैसी line draw कर लिजिए, चलिए, line draw कर लिए आपने, I think so, आपको circle दिखाई दे रहा होगा, मैंने काफी light draw किया है, यह point ले लिए, मैंने x, right, अब क्या करना है, circle के किसी point से मुझे ऐसी दो line draw करनी है, इस point के उपर, x, यह ऐसे, और ऐसे, अब अपनी दो चलेगी नहीं, अपने इसाफ से तो हम draw नहीं कर सकते इसको, कुछ rules होते हैं, चलिए, rules से चलते हैं, अब हम क्या करेंगे, इस o और x को, बाइसेक करेंगे, देखो, इस o और इस x को, measurement ले लिया, मैंने इतना, ठीक है, इसको हम बाइसेक करेंगे, यह, एक arc उपर जाएगा, और एक arc नीचे जाएगा, आपको arc दिख रहे हैं, वही का वही measurement, मैंने कोई जादू नहीं किया, इ यहाँ पे, और एक arc लगा लेते हैं, यहाँ पे, नीचे, आपको दो points मिल जाएगे, point m'dess, यह भी m'dess, ठीक है, आपको हलकी हलकी line से, dash line से, इन दुनों को connect कर देना है, मैंने बोला हलकी line से आपको connect कर देना है, तो देखिए, हलकी line से मैंने connect कर दिया है, आपको दिखाई दे रही है, सायर से, इतने भी हलकी नहीं है, चलो, यहाँ पे आपको एक point मिल गया, इस point को नाम दे देना है, P point, और इस P point से हम क्या करेंगे, एक circle draw करेंगे, जिसकी radius, circle के center के बराबर होगी, ठीक है, देख सकते हो, मैंने क्या किया, P midpoint आया था, इस O X का, और इस O को और P को मैंने measure कर लिया, compass के अंदर, और यहाँ से, मैं एक circle draw कर रहा हूँ, चलिए, इस circle draw हो रहा है, ऐसे, पैन है, काफी light है, ठीक है, अब हमें मिल गए, मैं क्या करूँगा, इस point को इस से, और इस point को इस से connect कर दूँगा, ठीक है, चलिए connect कर लेते हैं, यह रहा आपका tangent 1, और, यह रहा आपका tangent, T1 and T2, ठीक है, तो इस सरीके से आपने यह tangent बना दिये, कुछ difficult नहीं है, X, T1 and X, T2 are two tangent of a circle, having radius 3 cm, ठीक है, और, यह tangent क्या करते हैं, यह जो point है, उसकी direction को दिखाते हैं, ठीक है, हर एक में आपको ऐसे ही करना है, एक circle draw करना है, उसके बार एक point लेना है, और उस point को circle के center से join कर देना है, फिर वहां से यह जो distance मिलेगा, उस distance को आपको bisect कर देना है, तो आपको एक midpoint मिलेगा, और फिर उस midpoint से circle के center तक की radius लेके एक circle बना देना है, और circle बनाने के बाद, आपको दो points मिलेंगे, आपके पुराने circle के उपर, जो question में दिया होगा, और उस point से आप बाहर वाले point को connect कर देना है, तो आपको tangents मिल जाएंगे, काफी आसान है, मैं zoom in कर देता हूँ, ताकि आपको पूरा page दिख जाए, चलिए, ठीक है, ये ठीक है, okay fine, तो मिलते हैं next video के अंदर, तब तक के लिए thank you so much, और इस video को like, share, subscribe कीजे, camera के अंदर live construction करना काफी difficult है, फिर भी हम आपको करके दिखा रहे हैं, तो ती है, thank you so much